नमस्कार, आप देख रहे हैं Vats Uvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम इस बात की चर्चा करेंगे कि Transit Ketu जब आपकी कुंडली के मर्क्यूरी के ऊपर से, बुध के ऊपर से गुजरते हैं तो इसके क्या प्रभाव होते हैं हमारे जीवन में, हमारे शरीर के किन अंगों को यह प्रभावित करता है, हमारे किन संबंधियों पर इसका प्रभाव विशेष पड़ता है। साथ ही हम कुछ सरल उपाय भी इस ट्रांजिट से बचने के लिए बताएंगे। तो ये एक महत्वपूर्ण वीडियो है, इसको अंतिम तक अवश्य देखिएगा। मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो करके बगल के बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिल जाया करेंगे। फ्रेंड्स, केतु के बारे में कहा जाता है कि केतु एक फायरी प्लैनेट है और ये मोक्ष का कारक भी है। साथ ही यह भी कहा जाता है कि केतु एक हेडलेस प्लैनेट है, इसमें लॉजिक की कमी होती है। केतु जहां से भी गुजरते हैं ग्रहण वहीं पर लगता है। इसलिए जब भी केतु किसी भी भाव के ऊपर से गुजरेंगे या किसी भी प्लैनेट के ऊपर से गुजरेंगे तो उस भाव एवं उस प्लैनेट के कारकत्वों पर इसका प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। उसका एक बड़ा वजह है कि वहीं पर अगले डेढ़ वर्षों तक ग्रहण लगता है। और मर्क्यूरी यानी कि बुध क्या है, हमारे एजुकेशन के कारक कहे जाते हैं। बुध हमारे इंटेलिजेंस, हमारे calculations, calculating abilities, analytical ability, इसके कारक माने जाते हैं। मर्क्यूरी एक बहुत ही इंप्रेशनेबल प्लैनेट है। जिस प्लैनेट के संसर्ग में आ जाएं उस प्लैनेट से संबंधित क्वालिटीज बुध में आ जाता है। बुध को व्यवसाय एवं पैसों से जोड़कर भी देखा जाता है। संबंधियों में यदि देखिएगा तो बुध हमारी छोटी बहनों को और हमारे मित्रों को रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप ऐसा समझिए कि जब भी ट्रांजिट का केतु आपके बुध के ऊपर से गुजरे तो इन सभी चीजों पर उसका प्रभाव पड़ेगा। सबसे पहले तो जब कभी भी गोचर में केतु बुध के ऊपर से गुजरे तो हमारे मामा पक्ष के साथ यह संबंध विच्छेद करवाने की कोशिश करता है। कुछ ऐसे इश्यूज आकर खड़े हो जाते हैं जिसको आप अपने, जिसके वजह से आपका अपने मामा पक्ष के साथ कुछ विवाद हो जाता है और फिर कई केसेस में केस मुकदमा, मोह भंग तक की स्थिति भी बनती है।
बुध यदि बहुत स्ट्रांग भी बैठा हुआ है कुंडली में और उसके ऊपर से केतु गुजर जाए तो भी ये प्रभाव पड़ते हैं। जब भी बुध के ऊपर से केतु जाएंगे तो छोटी बहन के साथ भी संबंध खराब हो सकते हैं या फिर आपकी छोटी बहनों को कष्ट होता है। ऐसा देखा गया है कि जब कभी भी बुध के ऊपर से गुजरते हैं केतु तो जमीन जायदाद के बंटवारा से संबंधित कुछ परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। परिवार के सदस्यों के बीच में कानूनी अड़चने जमीन के बंटवारे में डॉक्यूमेंट वगैरह के वजह से आ सकता है। ये ट्रांजिट व्यक्ति को थोड़ा रेस्टलेस बना सकता है, बेचैनी देता है और इन चीज़ों की वजह से घर पर शांति में कमी आती है। यह व्यक्ति को बहुत ही स्लो बनाने वाला ट्रांजिट होता है। बुध के ऊपर से जब भी केतु गुजरते हैं तो व्यक्ति अपने कार्यों को जिस तेजी से करने के लिए जाना जाता है वो नहीं कर पाता है। आप इस समय में लोगों की मदद करते हैं तो भी आपको नाम या उसका कोई क्रेडिट नहीं मिलता है, इसके बदले आपको बदनामी मिलती है। केतु ट्रांजिट में जब आपके मर्क्यूरी के ऊपर से गुजरते हैं तो उस समय जो भी आपका ज्ञान है वो आपके काम बहुत ज़्यादा नहीं आता, शिक्षा आपके काम नहीं आता। आप चीज़ों को गलत तरीके से एनालाइज करते हैं और इसीलिए फिर जो आप निर्णय लेते हैं वो भी गलत होता है। ऐसे समय में जब भी पैसों का लेन देन करें और मान लीजिए अमाउंट बड़ा है तो बहुत सावधानी रखनी होती है कुछ लोगों के साथ, क्योंकि इस समय में धोखाधड़ी वगैरह भी होता है और इसके वजह से बड़ा लॉस होता है। बुध के ऊपर से जब भी केतु गुजरते हैं फ्रेंड्स तो किसी भी ऐसे प्रोजेक्ट में हाथ नहीं डालना चाहिए या कोई ऐसा प्रोजेक्ट प्लान नहीं करना चाहिए जो काफ़ी लंबे समय तक चलने वाला हो। चंद्रमा वाले वीडियो में भी मैंने ये कहा था, ऐसे ही प्रोजेक्ट में हाथ डालिए जो कम समय में पूरा किया जा सकता है। केतु जब भी बुध के ऊपर से गुजरता है तो व्यक्ति में कुछ अजीब तरह की सेक्सुअल फीलिंग्स को भी ये एनहांस करता है और सेक्सुअल अट्रॉसिटी, गलत हरकतें आपके साथ भी हो सकती हैं या आप दूसरों के साथ भी कर सकते हैं। आपका यदि कोई प्रेम प्रसंग वगैरह चल रहा है तो इस समय में प्रेम प्रसंग थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होने की संभावना बनती है।
फ्रेंड्स की तरफ से धोखा मिलने की संभावना बढ़ जाती है। केतु जब मरकरी के ऊपर से गुजरे फ्रेंड्स, तो ऐसे समय में किसी फ्रेंड के सहारे अपने बिजनेस वगैरह को आपने रख रखा है तो बहुत सावधानी रखनी चाहिए। बुध क्या है, हमारे स्पीच के कारक हैं। तो केतु जब बुध के ऊपर से जाते हैं तो क्या होता है, आपको अपने स्पीच के वजह से परेशानियां होती है। और केतु के बारे में एक और चीज़ बता दूं, केतु को जाल से जोड़कर देखा जाता है, चाहे आप उसको मछली पकड़ने वाला जाल समझिए या पहले के समय में हम लोग, आपको याद होगा, मॉस्किटो नेट्स में सोते थे, तो ये सब केतु है। तो केतु जब किसी भी प्लैनेट के साथ बैठते हैं तो ये एक तरीके का जाल क्रिएट करता है जिसमें आप फंस जाते हैं। उस चीज़ से संबंधित आपने यदि कोई पहले गलत कार्य किया होगा तो ये केतु के ट्रांजिट के समय में उसका फल आपको मिलेगा। तो बुध के ऊपर से जब भी गुजरेंगे केतु तो आपके लव अफेयर से संबंधित परेशानियां होती हैं और ये सेपरेशन तक जा सकता है। आप अपने ही द्वारा बनाए गए स्ट्रैटेजी के शिकार होते हैं। किसी भी तरीके के ट्रेडिंग बिजनेस में आप यदि हैं, किसी भी तरीके से कम्युनिकेशन से संबंधित बिजनेस में हैं, आप स्पीकर हैं, मीडिया में हैं, लेखक हैं, तो इस समय में दिक्कतें हो सकती हैं। मर्क्यूरी हमारे डॉक्यूमेंट्स को भी रिप्रेजेंट करता है। केतु जब मर्क्यूरी के ऊपर से जाएंगे तो कभी भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आपका गुम हो सकता है या समय पर नहीं मिलेगा, और इसके वजह से, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट के वजह से व्यक्ति परेशानी में आ जाता है। बुध के ऊपर से जब भी केतु जाएं तो बहुत अच्छा रेमेडी फ्रेंड्स ये है कि आप गॉसिप ना करें, अनावश्यक किसी पर कोई टिप्पणी ना करें, अपने संचार माध्यमों का बहुत ध्यान रखें। कोई भी ईमेल वगैरह डालते हैं या आप कंटेंट क्रिएटर हैं, मीडिया में हैं, तो आप जो भी बोलते हैं या लिखते हैं इसका बहुत ध्यान रखना चाहिए। कोई भी लोन वगैरह आप पर यदि है तो इस समय में उसका ईएमआई, ये सब के पेमेंट का ध्यान रखिएगा। केतु जब बुध के ऊपर से गुजरें तो हमारे नर्वस सिस्टम में, मैं हेल्थ प्रॉब्लम्स की बात कर रहा हूँ, नर्वस सिस्टम की परेशानियां आ सकती हैं। स्किन, आपकी चमड़ी से संबंधित परेशानियां आ सकती हैं। स्पीच डिसऑर्डर्स, बोलने में दिक्कत आ सकती है, आपके थ्रोट वगैरह में परेशानियां आ सकती है। इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए।
इस समय में एक और चीज़ होता है, देखा गया है ऐसे समय में व्यक्ति को ज़रूरत से ज़्यादा पसीना आता है, हाथ कांपता है, बोलने में व्यक्ति स्टैमर करता है, हकलाता है। जो लोग भी विद्यार्थी हैं उनको इस समय में बहुत ध्यान रखना चाहिए। जो लोग भी अकाउंटेंट्स हैं, लॉयर्स हैं, ट्रेडर्स हैं, सेक्रेटेरियल काम करते हैं, एनालिसिस का काम करते हैं, स्टैटिस्टिशियन हैं, तो आप लोगों को इस समय में विशेष ध्यान रखना चाहिए। बुध के साथ जब भी केतु आएंगे तो फ्रेंड्स केतु को गायत्री मंत्र के साथ जोड़कर देखा जाता है, बुध को भगवान विष्णु के साथ जोड़कर देखा गया है। तो विष्णु गायत्री मंत्र यदि करते हैं, मैं आपको स्क्रीन पर दे दे रहा हूं, इसको आप नोट कर भी रख सकते हैं। छोटा सा मंत्र है, इसको यदि डेली करेंगे तो ये आपको बहुत अच्छा लाभ देगा। बुध एवं केतु दोनों को भगवान गणेश से जोड़कर देखा जाता है। तो आप यदि भगवान गणेश की पूजा करते हैं तो भी इस समय में बहुत अच्छा काम करता है। स्ट्रीट डॉग्स को खाना खिलाना, ये भी केतु के लिए एक बहुत अच्छा रेमेडी माना जाता है। तो इन Remedies को आप यदि करेंगे, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, अपने स्पीच में खराबी नहीं आने देंगे, डिसीजन गलत ना हो इसके लिए थोड़ा फोकस्ड रहेंगे, मेडिटेशन वगैरह करेंगे, तो ये भी बहुत अच्छा रेमेडी का काम करेगा। मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोगों को एक कंप्लीट पिक्चर बुध के ऊपर से जब केतु गुजरते हैं तो क्या-क्या होता है उसका आप लोगों को एक कंप्लीट पिक्चर मिला होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक अवश्य कीजिएगा और भी लोगों के साथ साझा कीजिएगा ताकि दूसरे लोगों को भी इसकी जानकारी मिल सके। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। फिर से मुलाकात होती है अगले वीडियो में किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।